कवल जीत को आया अटैक स्वरंड पर तूटा मुसीबत का पहाड बच्चों ने भी छोड़ा साथ कलिश टीवी पर 28 फरवदी से नया सीरियल नई कहानी के साथ प्रसारित होने वाला है टीवी सीरियल स्वरंड घर का ट्रेलर जारी किया जा चुका है जिसमें दिल को छूलेने वाली कहानी दिखाई गई है दरसल स्वरंड एक ऐसी महिला के संघर्ष की कहानी है जो अपने पती कवल जीत बेदी के साथ चंडीगड में रहती है और उसका परिवार ही उसके लिए सब कुछ है स्वरंड और कमलजीत के तीन बेटे हैं जिने उन्होंने पालपोश कर बड़ा किया है सुख दुख सह कर उन्होंने अपने बच्चे को अच्छे संसकार देने की कोशिश की है लेकिन बड़े होने के बाद बच्चों ने माता पिता को दरकिनार कर दिया है और बच्चों को ये महसूस होने लगा है कि माता पिता ने उन्हें अपना स्वार्थ साधने के लिए पाला है तीन बेटे होने के बावजूद कवलजीत और स्वरण बेसाहरा बुजर्गों की तरह अपना जीवन बिटा रहे है इसी बीच एक बड़ा हाथसा हो जाता है कवलजीत को अटायक आता है और स्वरण उन्हें अस्पताल ले जाती है लेकिन डॉक्टर बताते हैं कि तुरंट सर्जरी करनी होगी वरना इन्हें पैरलिसिस हो जाएगा और स्वरण से उपरेशन के लिए पैसे की डिमांड की जाती है स्वरण अपने बच्चों से मदद मांगती है लेकिन बच्चे इस मुसीबत भरे मौके में भी उनका साथ नहीं देते और इसी तरह से बच्चों के साथ माता पिता के संगर्स को सीरियल में दिखाया गया है आपको बताते कि सरगुन महता और रवी दूबे द्वारा निर्मित किया गया ये शो है इससे पहले भी उडारिया सीरियल ये दोनों प्रोडियूस कर चुके हैं और उसी सफलता को देखते हुए कलर्स चैनल पर अब इनका ये दूसरा शो आने वाला है उमीद है कि नई कहानी दर्शकों को पसंद आएगी और जिस तरह से शो में कहानी दिखाई गई है वो हर घर की कहानी है जिसकी वज़े से दर्शक शो से अपना जुडाओ महसूस कर सकते हैं टीवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़े इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुंचाएं